हेलो एवरीवन, तब हमने अब अंडमान निकोबार घूमना शुरू कर दिया है, तो आपको हर दिन का डेली अपडेट मिलेगा, देखते जाओ। और ये रही हमारी परी, <laughs> गजब लग रहे हो। अभी हम जा रहे हैं cellularjail, फिर वहाँ पे एक लेजर लाइट शो है, फिर उसके बाद beach पे जाएंगे। ये बाहर का व्यू। portblair में आप सबसे एक अच्छी चीज़ नोटिस करेंगे कि यहाँ पे अभी भी हमको ग्रीनरी पूरी दिखेगी, मतलब इंसानों ने इतनी छेड़छाड़ यहाँ पे अभी नहीं करा है। और भाई समुद्र पहली बार ज़िंदगी में देखो तो अंडमान निकोबार का ही देखो, ये क्या लाजवाब है। और हम लाजवाब से बात करते हुए एक दर्दनाक जगह पे cellularjail, जहाँ पे स्वतंत्रता सेनानियों को कई सालों तक कैद रखा गया। सोचो उनको घर से, उनके अपनों से कितना दूर, कोई यूपी के, कोई बिहार का, कोई पंजाब का, कोई उस समय का जो पाकिस्तान हिंदुस्तान हुआ करता था, कराची से इतना दूर, आप इमेजिन करो उतना दूर से, और यहाँ पे ला के रखा जाता था। कहा जाता है जो sawarkar जी थे उनको जब यहाँ पे रखा गया था, दो साल तक तो उनके घर वालों को पता ही नहीं चला कि वो है कहाँ पे। और आपको इसके अंदर दिखेगा जो सजाएं दी जाती थी, किस किस तरह की सजा होती थी। इसे बैल कोल्हू, सोचो जो तेल को निकालने के लिए जो बैल इस्तेमाल होते थे वहाँ पे उनको इस्तेमाल किया जाता। ये कपड़े जब उनको सज़ा देनी होती थी, पनिशमेंट ड्रेस होता था, एक क्या बोरे का कपड़ा पहनाया जाता था। इस तरीके से उनको सजाएं मिलती, किसी को छः महीना, किसी को नौ महीना, इस तरह बेड़ियों में जकड़ देते थे। और फिर ये भाई साहब जो हंटर चलाते थे, मतलब कई बार आप आ, इन इमेजेस को, इन पिक्चर्स को आप देख के विजुलाइज करके दर्द हो जाता है यार शरीर को, मतलब कि जो स्वतंत्रता सेनानी थी, मतलब ठीक है ज़्यादा पेट्रोटिक होने की बात नहीं है, लेकिन कितना सहा इन लोगों ने। और यहाँ पे फांसी तो इसी तरीके से दी जाती थी, और फांसी मतलब थोड़ा बहुत पूजा करने के लिए वो था। और जो आप सामने देख रहे हो जेल थे, cellularjail, मतलब एक एक कमरे में एक बंदा, वो जो ऊपर आपको मैंने दिखा रहा हूँ, इसके अंदर वीर damodar दास sawarkar जो एक ग्यारह साल तक इस जगह पे थे। और जो ये रहा फांसी का घर भाई, मतलब इसके अंदर कितनों ने, सोचो अभी भी यहाँ पे, हाँ क्या बोलूँ यार, यहाँ पे कितने जवान, कितने सैनिक, कितने उस समय के थे, उन्होंने अपना शहादत दी। यहाँ पे रात को लाइट शो भी होता है जो हम देखने वाले हैं। और वहाँ पे इस जेल से कहानी क्या है हुआ है, और ये सबसे ऊपर का व्यू, मतलब अच्छा लग रहा है देखने पर, पर जो दर्द है, जो पीड़ा है, वो भी यहाँ पे पूरे इनकी दीवालों दीवालें बोल रही हैं यार। ये छोटा सा पतला सा कमरा है, इसी कमरे को उनकी पता है आपको सबसे बड़ी होगी इस कम इन कमरों में मतलब बाहर निकलने का एक टाइमिंग हुआ करता था। ये है ये उनका कमरा है veersawarkar जी का, जो आप यहाँ उसमें आपने एक चीज़ देखा होगा कि आ, दो कटोरी रखे गए, एक कटोरी खाने के लिए इसी में मिलता था, दूसरा एक कमरे से बाहर निकलना पड़ता था रात में, पॉटी आ गई इसी में करना पड़ता था। जस्ट इमेजिन। खूबसूरती तो बहुत है यहाँ पे, पर जो दर्दनाक जो सहा है इन लोगों ने हमारे लिए, एक बार तो यहाँ पे आके मतलब रोंगटे खड़े हो जाएंगे। फिर इन दर्दनाक भरे से निकलकर लम्हों से एक खूबसूरत लम्हों में निकलते हैं। क्या खूबसूरत बीच है यार। और जस्ट हम यहाँ पे मज़े करने वाले हैं और इन्जॉय भी करेंगे। इस जो अंडमान निकोबार का जो खूबसूरती है, जो दर्द है, दर्द पहले देखा, अब थोड़ा सा खुशी, अच्छा माहौल देखने आए हैं। देखने आए हैं कि जो जो स्वतंत्रता होती है, जो हमें मिली है, उसको एंजॉय कैसे करते हैं। और मैं यहाँ पे थोड़ा सा बोटिंग भी करूँगा। और यहाँ पे एक स्नैक आइलैंड है, वहाँ तक ले जाने के लिए, मतलब रीजनेबल प्राइस है, हज़ार रुपये में पूरा अच्छे से आपको दो लोग को बैठा के ले जाएंगे और वहाँ पे अच्छा खासा फ़ोटो शूट भी करा देते हैं। तो ठीक है, ये बंदा हमें ले जाने वाला है, मज़ा आएगा।
भाई यहाँ पे मज़ा आ गया यार, इतना शानदार।
हो चुका है।
मैम चलें? इतने दिनों बाद पानी देखा है तो क्या ही होगा। चलिए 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 चलते हैं अब।